राजस्थान सरकार ने छात्र संघ जो चुनाव हैं जो बंद कर दिए हैं, उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
राजस्थान सरकार के सामने प्रदेश के विश्वविद्यालयों में संघी मानसिकता के बैठे इन कुलपतियों ने एक दस्तावेज रखा है कि हम नई एजुकेशन पॉलिसी लागू होने के कारण चुनाव हम अफोर्ड नहीं कर सकते। मैं और हमारे एनएसयूआई के तमाम साथी मिलकर सरकार से ये आग्रह कर रहे हैं, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ मीडिया के माध्यम से प्रदेश की जनता को, प्रदेश के लोगों को, देश भर के नौजवानों को, छात्रों को हम ये बताना चाहते हैं कि जिस नई एजुकेशन पॉलिसी की ये बात कर रहे हैं उसका सिलेबस तक अभी तक ये लोग तैयार नहीं कर सके हैं। बिना किसी तैयारी के इन्होंने एक नई एजुकेशन पॉलिसी हमारे ऊपर थोपने का काम किया है और उसकी आड़ में ये लोग अपनी लोकतंत्र विरोधी मानसिकता को जाहिर कर रहे हैं, सरकार को चुनाव कराने से रोक रहे हैं। हम ये आग्रह कर रहे हैं सरकार से कि सरकार इस पूरे मामले की जांच करवाए, छात्र संघ चुनाव को बहाल करे, सरकार लिंगदोह को मजबूती से लागू करवाए और छात्र संघ चुनाव अगर होंगे तो एक राजनीति की नई पीढ़ी को तैयार होने का, खड़ा होने का मौका मिलेगा। ये आग्रह एनएसयूआई के कार्यकर्ता सरकार से कर रहे हैं। आदरणीय मुख्यमंत्री जी सदैव ही राजस्थान की छात्र शक्ति के अभिभावक के रूप में उन्होंने अपना किरदार निभाया है। पहले भारतीय जनता पार्टी की सरकार चुनाव बंद करके चली गई, आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने फिर से चुनाव शुरू करवाए। मुख्यमंत्री जी ने पिछली बार कोविड के कारण चुनाव बंद थे, हो नहीं रहे थे, उन्हें भी मुख्यमंत्री जी ने छात्र संघ चुनाव की प्रासंगिकता को समझते हुए उन्हें वापस शुरू करवाया। अब जो ये कुलपतियों ने मिलकर सरकार को गुमराह करने का काम किया है, इसके खिलाफ एनएसयूआई सरकार से अपना आग्रह कर रही है, अपनी बात रख रही है।
आगे की क्या रणनीति है आपकी?
हम गांधीवादी तरीके से हमारी बात को मजबूती से सरकार के सामने, प्रदेश की छात्र शक्ति के सामने रखने का प्रयास कर रहे हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा छात्र शक्ति का सहयोग मांग रहे हैं, समर्थन मांग रहे हैं और बार-बार सरकार से आग्रह कर रहे हैं कि सरकार इस मामले पर पुनर्विचार करे और छात्र संघ चुनाव बहाल हो।